हेलो एवरीवन, आज हम आपके लिए लाए हैं rasmalai की रेसिपी, जो कि बहुत ही टेस्टी और डेलिकेट सी मिठाई होती है और इसमें बहुत ही कम इंग्रेडिएंट का भी इस्तेमाल होता है। बस थोड़ी सी टिप्स और ट्रिक्स को अगर फॉलो किया जाए तो बिल्कुल मार्केट जैसी, मतलब हलवाई वाली बिल्कुल जो rasmalai होती है ना, वो हम बना करके घर पर तैयार कर सकते हैं और बहुत ही कम लागत में। तो चलिए ज़्यादा बात ना करते हुए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मीडियम टेम्परेचर पर हम आधा लीटर दूध लेंगे। ये दूध पहले से ही बॉयल्ड है, तो ये गाय का दूध है और इस दूध को चलाते हुए हम इसे उबलने वाले टेम्परेचर तक आने देंगे। और जब दूध थोड़ा गर्म हो जाएगा, मतलब उबलने वाले टेम्परेचर पर आ जाएगा, तब हम इसमें केसर के कुछ धागे डालेंगे। और ये है कुछ ड्राई फ्रूट्स, इसमें काजू, बादाम और पिस्ता है। तो इन तीनों को मैंने बारीक काट लिया है और उसके अलावा इसमें चिरौंजी भी है। आपके पास इसमें से कुछ ना हो तो आप इसे स्किप कर सकते हैं। जो भी आपके पास ड्राई फ्रूट्स अवेलेबल हो आप उसके साथ भी इसे बना सकते हैं। और इसके बाद हम इसे उबलने देंगे। और ये है वन फोर्थ कप चीनी। चीनी आप थोड़ा कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। इस दूध को बहुत ज़्यादा मीठा नहीं बनाना होता है, इसलिए हम इतना ही चीनी इसमें डालेंगे। आप चाहे तो इसमें गुलाब जल या केवड़ा जल की भी कुछ बूंदें डाल सकते हैं। और ये है चार से पाँच इलायची कुटी हुई बारीक, और इसको भी हम इसमें डाल देंगे। और इसके बाद थोड़ा सा फूड कलर, जो कि ऑप्शनल है, लेकिन अगर आप डाल देंगे ना तो बिल्कुल हलवाई वाला लुक आएगा। आप इसकी जगह थोड़ी सी हल्दी भी डाल सकते हैं। और इसके बाद हम इसे थोड़ा सा गाढ़ा होने तक पकाएंगे। हमें बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है, नहीं तो जो हमारी rasmalai है वो इसे सोक नहीं करेगी। और ये देखिए हमारा दूध जो है वो क्वांटिटी में थोड़ा सा कम हो चुका है। तो बस हमारा केसर वाला दूध तैयार है, तो हम इसे अलग रख देंगे। तो इसके बाद हम लेंगे एक लीटर गाय का दूध, जो कि कच्चा दूध है, और गाय का दूध ही हम लेंगे क्योंकि ये लो फैट होता है। आप पैकेट वाले भी लो फैट दूध का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हम इस दूध को चलाते हुए ही गर्म करेंगे और उबलने वाले टेम्परेचर तक इसको लेकर के आएंगे। और जब दूध उबलने लगेगा तब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे, क्योंकि उबलते वक्त अगर हम इसको फाड़ने की कोशिश करेंगे ना तो इसमें जो छेना है वो बहुत ही टाइट सा रहेगा, मतलब खिंचा खिंचा सा रहेगा। तो पाँच मिनट तक हम इसे पहले छोड़ देंगे और थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। उसके बाद हम पाँच ढक्कन पानी और एक ढक्कन विनेगर लेंगे। तो हम इन दोनों को आपस में मिला देंगे और इसके बाद पाँच मिनट हो चुके हैं, तो हमारा दूध भी कुछ ठंडा हो चुका है। तो इसके बाद हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके मिलाएंगे और उसके बाद स्पैचुला से धीरे-धीरे इसको हिलाते जाएंगे। और थोड़ी ही देर में आप देखेंगे कि जो हमारा दूध है वो कर्डल होना शुरू हो जाएगा, मतलब कि फटने लगेगा। और अगर आप दूध फाड़ने के लिए नींबू के रस का इस्तेमाल कर रहे हैं तो पानी दुगना डालें, जितना नींबू का रस है उससे दुगना पानी डालें। और एक साथ इस पानी को कभी भी दूध के अंदर ना डालें, थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे, हमारा छेना बहुत ही अच्छा फटेगा। और जैसा कि आप देख रहे हैं कि दूध में से छेना अलग होने लगा है, तो अब जो बचा हुआ हमारे पास विनेगर वाला पानी था उसे भी हम इसमें डाल देंगे। इससे ज़्यादा हमें डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर आपका दूध नहीं फटा हो तो आप इसमें थोड़ा सा विनेगर और पानी इसी रेशियो में मिला करके थोड़ा और इसमें डाल सकते हैं। वैसे इतने में परफेक्टली फट जाता है। तो ये देखिए ये पानी जो है बिल्कुल ग्रीन सा हो चुका है और काफ़ी ट्रांसपेरेंट भी हो चुका है पानी, मतलब कि हमारा छेना फट चुका है। तो अब लेंगे हम एक बाउल और उसके ऊपर एक छन्नी लगा देंगे।
और जो हमारी छानने वाली छन्नी है उसके ऊपर अच्छे से सूती कपड़े को बिछा लेंगे और इसी के ऊपर हमको छेना छानना है। तो बस जो सारा फटा हुआ दूध है हम इसी कपड़े के ऊपर डाल देंगे और जो हमारा छेना है वो बिल्कुल अलग हो जाएगा। इसीलिए हम सूती कपड़े का ही इस्तेमाल करते हैं इस छेने को छानने के लिए, क्योंकि इसमें से अच्छे से पानी जो है वो छन जाता है। अगर आप कोई और कपड़ा लेते हैं तो उससे जो हमारा छेना है वो गीला ही रह जाएगा, क्योंकि वो पानी उसमें से अच्छे से निकल नहीं पाएगा। और छेना अगर गीला रहेगा तो हमारी मिठाई का शेप बिल्कुल प्रॉपर नहीं आएगा और ये चाशनी में बिल्कुल फैल भी जाएगा। और ये जो पानी है इसे फेंकने की ज़रूरत नहीं है, काफ़ी न्यूट्रिशियस होता है ये, तो आप इसका इस्तेमाल दोबारा दूध फाड़ने में भी कर सकते हैं, इसका आप डो भी लगा सकते हैं। और इस डो से जो पूरी पराठा बनता है ना बहुत ही सॉफ्ट बनता है। और ये है नॉर्मल पानी, जो पानी हम पीते हैं, तो इसी के अंदर जो हमारा छेना था उसको हम अच्छे से पहले धोएंगे ताकि जो विनेगर की खटास है वो निकल जाए। अगर इसमें विनेगर की खटास रहेगी ना तो जो मिठाई हम बना रहे हैं उसका टेस्ट सही नहीं आएगा। तो ये देखिए मैंने पानी में इसे कई बार डुबो डुबो करके और अच्छे से धो लिया है। और इसके बाद इसे हल्के हाथों से निचोड़ लेंगे। हम इसे बहुत ज़्यादा नहीं निचोड़ना है, नहीं तो जो हमारा छेना है वो बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाएगा। बस हल्के हाथ से इसे निचोड़ेंगे और इसके बाद हम लेंगे एक दूसरा बाउल और उसके ऊपर फिर से उसी तरह से हम एक स्ट्रेनर लगाएंगे और उसके ऊपर जो ये छेना है इसको हम 30 से 35 मिनट के लिए इसी तरह से छोड़ देंगे ताकि जो इसमें एक्स्ट्रा पानी है वो अपने आप निकल जाए। और हाँ, आप 35 मिनट के लिए इसे कहीं लटका भी सकते हैं। तो ये देखिए 30 से 35 मिनट हो चुके हैं। तो अब हम इसे निकालेंगे एक थाली में। और अगर इसे निकालने के बाद आपको लगे कि जो छेना है वो गीला है तो आप इसी कपड़े में इसे थोड़ी थोड़ी देर और ढक करके रख दें, तो ये जो एक्स्ट्रा पानी रहेगा ये उसका सोक कर लेगा। और ये देखिए इतना पानी इसमें से निकला है। और अगर आपको लगे कि हमारा छेना जो है वो थोड़ा ज़्यादा ड्राई हो चुका है तो आप इसमें दूध के कुछ छींटे मार करके और उसके बाद इसे इस तरह से मसलेंगे। तो इसको मसलने के लिए हम हथेली का जो पिछला पार्ट होता है उसी का इस्तेमाल करते हैं। और इसको हमें इस तरह से गूँथना है ताकि जो छेना है उसका एक भी खड़ा पार्ट ना रहे और बिल्कुल डो फॉर्म में ये हो जाए। और इसके बाद इसको एक परफेक्ट बाइंडिंग देने के लिए हम लेंगे एक टीस्पून छोटी चम्मच मतलब कि कॉर्नफ्लावर। आप इसकी जगह एक छोटी चम्मच मैदा का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैदे या कॉर्नफ्लावर का इस्तेमाल इसमें परफेक्ट बाइंडिंग और शेप दोनों देने के लिए किया जाता है, लेकिन इसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा ना करें, नहीं तो जो हमारा छेना है वो बिल्कुल हार्ड सा हो जाएगा। तो ये देखिए हमारा डो जो है वो बिल्कुल तैयार है। तो इसके बाद इसमें छोटे-छोटे पोर्शंस हम लेंगे इसमें से और उसके बाद हम इसकी टिक्कियाँ बनाएंगे। तो टिक्कियाँ हमें उस तरह से बनानी है जैसे हम rasmalai की टिक्की बनाते हैं ना, ये देखिए बिल्कुल इस तरह से। तो हमें ऐसे ही सारे शेप्स को रेडी करना है। तो पहले हम इक्वली सारे हिस्सों को डिवाइड कर लेंगे जिससे सारे शेप्स एक बराबर बने और फिर उन छोटे-छोटे हिस्सों को हम rasmalai का शेप देंगे। तो ये देखिए मैंने सारे शेप्स को तैयार कर लिया है और ये टोटल ग्यारह पीस है। तो एक लीटर दूध में आप आराम से दस से बारह पीसेस rasmalai के तैयार कर सकते हैं।
तो चलिए अब हम इसे चाशनी में बॉईल करेंगे। तो इसके लिए हम इंडक्शन पर रखेंगे एक कढ़ाई और उसके अंदर चार कप पानी डालेंगे। कप या कटोरी कोई भी चीज़ आप सेट कर लें तो चार कटोरी पानी और एक कटोरी चीनी हम इसके अंदर डालेंगे। तो ये देखिए एक कटोरी चीनी है, क्योंकि इसके लिए हमें बहुत गाढ़ी चाशनी नहीं चाहिए होती है, बिल्कुल पतली चाशनी में हम इसको बनाते हैं। तो बस इसे लिड लगा करके और इसे हाई फ्लेम पर हम इसे उबलने देंगे इस चाशनी को। और जब इसमें उबाल अच्छा आ जाएगा तब हम इसमें एक एक rasmalai के पीसेस को डालते जाएंगे। और जैसा कि आप देख रहे हैं कि पानी का टेम्परेचर जो है वो बिल्कुल भी कम नहीं हुआ है, तो हम एक एक करके इसीलिए डालेंगे ताकि पानी का जो बॉइलिंग टेम्परेचर है वो बिल्कुल बना रहे। और इसी तरह हम सारे पीसेस को डाल देंगे और इसके बाद हम इसे इसी तरह से ढक करके हाई फ्लेम पर 10 मिनट के लिए पहले पकाएंगे। और देखिए 10 मिनट हो चुके हैं तो हम इस ढक्कन को एक बार हटाएंगे और उसके बाद जो सारी rasmalai के पीसेस हैं, ये देखिए इसके साइज़ में कितना चेंज आ चुका है। तो इसको हम एक बार पलट लेंगे। पलट लेने से जो पीसेस हैं ना rasmalai के, वो दोनों साइड इवनली और बहुत अच्छे से फूलते हैं। तो ये भी एक स्पेशल ट्रिक है। और इसके बाद हम इसे फिर से उसी तरह से ढक करके 10 से 15 मिनट तक फिर से कुक करेंगे। और जब 10 से 15 मिनट हो जाएगा तब ये देखिए जो rasmalai का साइज़ है वो कितना चेंज हो चुका है। तो इसके बाद हम लेंगे बाउल में एकदम चिल्ड ठंडा पानी और उसके अंदर हम उबलते हुए ही, हमें गैस की फ्लेम को ऑफ़ नहीं करना है ताकि इसका टेम्परेचर जो है वो डाउन ना हो। उसी तरह से हमें इसे ठंडे पानी में डाल देना है, बिल्कुल चिल्ड आइस्ड वाटर में डालना है ताकि जो इसका कुकिंग प्रोसेस है वो रुक जाए। और ये देखिए rasmalai के जो पीसेस है वो नीचे बैठ गए हैं, मतलब कि जो हमारी rasmalai है वो बिल्कुल प्रॉपर कुक हुई है। और ये देखिए मैं आपको इसे निकाल करके चारों तरफ से दिखाती हूँ। ये देखिए ये कितने अच्छे से फूल चुका है ना। मैं आपको इसे निचोड़ कर दिखाती हूँ कि ये कितना रसीला है। ये देखिए, और जब इसे आप कटोरी के पानी में डालेंगे या सेम उसी चाशनी में डालेंगे ना तो फिर से ये अपना रूप तुरंत पकड़ लेगी। ये देखिए मैंने इसमें कोई एडिटिंग नहीं की है। तो नॉर्मली जो इसे बनाने में एक समस्या आती है कि इसका साइज़ सिकुड़ गया या पहले से ज़्यादा छोटा हो गया, तो आप इन सारे टिप्स और ट्रिक्स को फॉलो करिए, ये समस्या कभी नहीं आएगी। तो बस इन rasmalai के पीसेस को हम दोनों हथेलियों के बीच में रख करके और हल्का हल्का हाथ से दबाते हुए एक अलग पैन में रखते जाएंगे। क्योंकि अब हम फाइनली rasmalai को रेडी करने जा रहे हैं, तो जिस भी बर्तन में आपको rasmalai को रेडी करना है उसी बर्तन में इन पीसेस को रखते जाएं। और उसके बाद जो हमने केसर वाला दूध तैयार किया था उसे गुनगुना करके इसके ऊपर डालते जाएं। और हाँ, इसे चार से पाँच घंटे के लिए रेफ्रिजरेट कर दें। चार से पाँच घंटे के बाद जो ये rasmalai है ना, इसके अंदर जो केसर वाला दूध है वो अच्छे से मतलब इसका टेस्ट आ जाएगा और बिल्कुल ठंडी ठंडी ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। और मैंने इसे कुछ गुलाब के पत्तों से इसे गार्निश किया है। वैसे गार्निश तो आप इसे अपने मनपसंद तरीके से कर ही सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से तैयार हो गई हमारी सुपर टेस्टी rasmalai और आप इसे एंजॉय कीजिए। और ये देखिए ये दूध में जाने के बाद भी ये उसी तरह से रसीली और जूसी है। मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए कितना सारा इसमें से केसर वाला दूध निकल रहा है ना। और इसके बाद इसे आप जब दूध में डालेंगे ना तो फिर से उसी तरह से अपना आकार पकड़ लेगी।
ये देखिए, मतलब जो हमारी rasmalai है ना वो बिल्कुल परफेक्ट तैयार हुई है, बिल्कुल Halwai style में। तो I hope आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी और अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगती है तो एक लाइक ज़रूर करें और ऐसी ही डिशेस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें and hit the bell icon ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Till then take care, bye bye.